हेलो फ्रेंड, मैं शाहरुख आपका दोस्त आज लेकर आया हूँ एक नया टॉपिक जिसके अंदर आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे Bubble Chart in Excel. आज हम आपको बताएँगे कि जो Bubble Chart है वो बेसिकली किस तरीके से बनता है और साथ-साथ अगर आपको थ्री मैट्रिक्स लेकर एक Bubble Chart बनाना है तो आप उसे किस तरीके से बना सकते हो। साथ-साथ बबल साइज जो बनता है वो कैसे बनता है, उसकी हाइट कैसे आती है और उसकी जो विड्थ है वो कैसे घटती बढ़ती है। तो इस चार्ट के अंदर हम इन सभी बातों को आपके साथ डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले आप हमारे data को समझने की कोशिश करें। सबसे पहले हमारे पास सात तरह के एम्प्लॉई हैं, जिसकी सेल है, जिसकी रेवेन्यू है और साथ साथ जिनकी सेल परफॉर्मेंस है। सेल को हम वाई एक्सिस मान लेंगे और सर्विस को हम एक्स एक्सिस मान लेंगे और ये जो रेवेन्यू है इसके हिसाब से आपका Bubble Chart बढ़ेगा और घटेगा। मतलब अगर आपकी सेल सबसे ज्यादा होगी, मान लो आपकी सेल है कितनी, मान लो यहाँ पर 800 है, सिक्स एम्प्लॉय की सेल, तो आपका जो Bubble Chart होगा उसकी हाइट सबसे ऊपर होगी। लेकिन इसका जो रेवेन्यू है ना वो पैंतालीस सौ रुपए, कितना है पैंतालीस सौ रुपए, और ये second highest third highest number है। तो इसका बबल साइज देखो थर्ड हाईएस्ट है, मतलब ये ऊंचाई में पैंतालीस सौ पर हैगा, मतलब इसकी जो रेवेन्यू पार्ट है वो पैंतालीस सौ रुपए और सेल इसकी जो है वो एट हंड्रेड है, तो यहाँ पर ही एट हंड्रेड की कैटेगरी में आ रहा है। मतलब जो इसकी हाइट बढ़ती है वो वाई एक्सिस के हिसाब से बढ़ती है और जो इसका विड्थ का साइज बढ़ता है वो बढ़ता है इसके रेवेन्यू के पार्ट से। क्लियर है? तो अगर मैं यहाँ पर इसको 950 कर दूं तो देखिए सबसे ऊपर चला जाएगा, और अगर मैं इसकी सेल बढ़ाकर कितनी 5700 कर दूंगा तो ये Bubble Chart सबसे ज्यादा बड़ा हो जाएगा। तो आप इस तरीके से एक बलून चार्ट और एक Bubble Chart को रेडी कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना ये टॉपिक। सबसे पहले आप इस डमी data को कॉपी कर लें कंट्रोल सी के साथ, एक नई शीट बनाएं कंट्रोल एन के साथ, फिर राइट क्लिक करें, पेस्ट स्पेशल में जाएं, paste as a column width करके कंट्रोल वी के साथ पेस्ट कर दें, तो ये इस तरीके से पेस्ट हो जाएगा। पेस्ट हो जाने के बाद अब आप इस पे इंसर्ट में जाएं और यहाँ पर जाएं चार्ट के अंदर और यहाँ से आप सिंपल कट ले ले Bubble Chart. लेकिन जो आपने इसे लिया है ना, इसे सिलेक्ट data में जाओ और इसको ना डिलीट कर दो, हमें कुछ नहीं रखना और हम इसे खुद बनाएँगे। तो हमने इसके साइज को थोड़ा सा बड़ा करा लाइक दिस वे। इसके बाद हमने इस पर राइट क्लिक करा, सिलेक्ट data पर गया ऐड। सबसे पहले सीरीज का नाम क्या रहेगा, तो मैंने कहा जो मेरी सीरीज का नाम रहेगा वो मेरा रहेगा दिस वन या फिर एम्प्लॉय।
अच्छा एक्स वैल्यू क्या रखोगे? तो मैंने कहा मेरी एक्स वैल्यू ये होगी। इसने कहा वाई वैल्यू क्या रखोगे? मैंने कहा मेरी वाई वैल्यू ये होगी। इसने कहा रेवेन्यू क्या रखोगे? मैंने कहा रेवेन्यू ये रखूँगा। और जस्ट लाइक जैसे ही मैं इंटर करूँगा, यहाँ से देखिए मेरा एक Bubble Chart तैयार हो जाएगा। साथ साथ इसमें इसकी जो हाइट है या जो इसका वाई एक्सिस है वो हंड्रेड मतलब थाउज़ेंड है और इसका जो वाई एक्सिस है वो आपका वन ट्वेंटी परसेंट है। साथ साथ जो बलून की साइज़ या जो इसकी हाइट है वो अपने हिसाब से मतलब घटेगी बढ़ेगी। इसकी हाइट आपकी जो बढ़ेगी वो सर्विस के हिसाब से, सेल के हिसाब से बढ़ेगी और जो इसके साइज़ की जो विड्थ बढ़ेगी या जो चौड़ा होगा ये आपके रेवेन्यू से होगा। अगर आपकी सेल सबसे ज़्यादा है और आपका सेल में रेवेन्यू भी सबसे ज़्यादा है तो आपकी हाइट भी सबसे टॉप पर होगी और आपका जो बलून की जो विड्थ होगी वो भी सबसे बड़ी होगी। बस आपको करना क्या है, आपको इस चार्ट पर जाना है। सबसे पहले आप एक्सिस रिमूव कर दें, ठीक है। अगर आपको एक्सिस चाहिए तो रख लें, एक्सिस हमें नहीं हटानी। हाँ, बस हम इसमें से ग्रिड लाइन हटाना चाहते हैं तो हमने यहाँ से ग्रिड लाइन हटा दी और लीजेंड हटाना चाहते हैं तो हमने यहाँ से लीजेंड हटा दी। इसके बाद हमने इस चार्ट को सिलेक्ट करा, डिजाइन में गए और हमारे पास बहुत सारे डिजाइन अवेलेबल हैं। हमने फिलहाल ये डिजाइन ले लिया जस्ट लाइक this way. इसके बाद इस चार्ट को हमने सिलेक्ट करा या हमने सबको सिलेक्ट करा, राइट क्लिक सबको सिलेक्ट करा, जो उसकी आउटलाइन थी वो हमने यहाँ से नो आउटलाइन कर दी। इसके बाद इस चार्ट को सिलेक्ट करा, right click, format data series पर गए। इसके बाद हम फिल पार्ट में आए और फिल पार्ट में हमें एक टॉपिक मिलेगा वेरी कलर बाय पॉइंट, तो हमने इसे कर दिया वेरी कलर बाय पॉइंट। तो हमें इस तरीके से कलर के हिसाब से मिल गया। अब हमें इसे अगर थ्री डी में करना है तो राइट क्लिक करेंगे, चेंज टाइप में जाएँगे, चेंज चार्ट पर करेंगे और इसे हम थ्री डी फॉर्मेट में कर देंगे, तो ये हमें इस तरीके से दिखेगी। अब हमें करना क्या है, हम इस पर राइट क्लिक करेंगे, ऐड data पर जाएँगे तो data आ जाएगा, data को क्लिक करेंगे, ऐड data पर जाएँगे, फॉर्मेट data पर। सबसे पहले इसे हम सेंटर में कर देंगे। सेंटर में करने के बाद साथ साथ यहाँ से हमें वाई वैल्यू मिल रही है, हम इसमें क्या ले लेंगे, सीरीज का नाम ले लेंगे, तो हमें पता चल जाएगा किस एम्प्लॉय का है। सीरीज नेम में तो ये आएगा, सीरीज नेम की जगह हम क्या कर लेंगे, यहाँ से हम जाएँगे किस पर, वैल्यू फ्रॉम सेल पर जाएँगे और हम इसे लिंक कर देंगे इसके साथ, ताकि हमें ये एम्प्लॉय का नाम भी बता दे कि किस एम्प्लॉय की कितनी सेल है। इसके बाद हम फॉन्ट में जाएँगे, फॉन्ट के बाद इसको हम कर देंगे व्हाइट कलर का फॉन्ट, फिर हाउस में होम पर जाएँगे, इसके बाद इसे बोल्ड करेंगे और दो से तीन पॉइंट तक इसे बोल्ड कर देंगे ताकि ये हमें सब तरीके से दिख जाए। तो ये देखिए हमारा इस तरीके से ये रेडी हो गया। अगर हम इसकी सेल को कितना कर दें, 900 कर दें, तो ये टॉप में चला जाएगा। और इसके रेवेन्यू को अगर हम 500 5900 कर दें तो इसका साइज सबसे बड़ा हो जाएगा। तो बलून चार्ट या जो आपका Bubble Chart होता है वो बेसिकली दो ही एलिमेंट में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि जो इसकी एक्स वाई एक्सिस होती है ये आपकी हाइट देता है, और साथ साथ जो आपका रेवेन्यू होता है या जो आपका data पॉइंट होता है, अगर मैं सिलेक्ट data में जाऊं इसे ऐड करूं, जो आपका बबल साइज होता है ये बेसिकली आपकी विड्थ को डिसाइड करता है कि आप उसकी विड्थ को क्या रखना चाहते हैं। तो आप जब भी इस तरीके का चार्ट बनाएं तो आप दो ही एलिमेंट को सबसे इंपॉर्टेंट देना कि आपकी इसकी हाइट वाई एक्सिस से बढ़ेगी और जो इसका रेवेन्यू मतलब इसकी जो विड्थ चौड़ी होगी वो इसके बबल साइज से होगी। क्लियर? तो आप इस तरीके का एक स्टाइलिश और ब्यूटीफुल Bubble Chart अपने डैशबोर्ड में बना सकते हैं। इसके बाद आप व्यू में जाना, यहाँ से ग्रिड लाइन और इसकी हेडिंग को अनसेलेक्ट कर देना, तो ये आपको चार्ट कुछ इस तरीके से और स्टाइलिश चार्ट दिखेगा। I hope आपको ये वीडियो समझ में आई हो। अगर आपको ये वीडियो समझ में आई हो आप तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं और आने वाली सभी वीडियो को देख सकते हैं जो इसी टॉपिक के ऊपर बेस होती है। तो thank you for watching video.